उत्रप्रदेश के कैबिनेट मंतरी मौसन रजा ने राजस्थान में पुजारी को जिन्दा दुलाने की घटना पर कॉंग्रिस को घेरा है मौसन रजा ने कहा है कि राहुल गांधी और प्रियंका वाड़रा सिर्फ हात्रस मामले पर राजनेती करने आते हैं कॉंग्रिस शाषित राजों के साधूसंतों की हत्या हो रही है पर दोनों भाई बहन खामोश क्यों है दुख दर्द बातने उनके घर क्यों नहीं जाते उन्होंने विपक्षी दलों पर भी आरोप लगा है कि कॉंग्रिस सपा बसपा आम आदमी पार्टों को साधूसंतों पर हो रहे अत्याचार दिखाई नहीं देते इनके प्रति उनकी कोई समवेदना नहीं है मौसिन रजा ने कहा कि कॉंग्रिस को जवाब देना होगा कि आखिर कॉंग्रिस शासित राजियों में साधूसंतों और पुजारियों के साथ इस तरह की घटनाएं क्यों हो रहे हैं इसके पीछे कौन लोग शामिल है कॉंग्रिस शासित राज राजस्थान में भी जिस तरह से कल पुजारी जी को जलाया गया दिन धाड़े जलाये गया पुजारी जी को इस पर कोई बात नहीं बोल रहे हैं रहूल गांधी जी और प्रेकावटरा जी और उत्तरपरदेश के हाथ रस पर पूरी राजनीत करने आ गये थे दंगा कराने के साज़श कर रही थी कॉंगरेस यहां पर उनके नेता का इसलिक आपरेशन सामने आया जहां पर वो कह रहे हैं कि यहां पर दो उनके मरेंगे दो इनके मरेंगे तब रहूल कांजी जी आएंगे तो आप आखिर ये करा कर आप जाना चाहते हैं तो आप राजस्थान भी चले जाएए पुजारी जी को ज़राया गया है उनके उस घर भी जाईए और आप पालगर के जो हमारे साथु मारे गए उनके घरों पर भी जाईए, क्यों नहीं जाते है कॉंग्रेस के नेता, और यहां पर अगर किसी को खरोज भी लग जाए, और पता चल जाए कि संख्यक समधाय से आते हैं, तो फॉरण पूरी कॉंग्रेस, सो कॉल्ड सेक्लर, सारे नेता, साथ दोड़ने लगते हैं, चाये व कोई समधना है, इनकी कोई महत्तों नहीं है आपकी नजरों में, खाली गोल्ट बैंक की राजबीत करते रहेंगे, आखिर आपके कॉंग्रेस के शासित राज़ों में हो क्या राए है, इससे पहले तो कमी हमारे देश में इस तरह की चीज़ा नहीं कटी है, इस चीज़ के कि आपको परदेश और देश की जनता को जवाब देना होगा, क्या आखिर आपके शासित राज़ों में इस तरह से साध्यों की हक्तिया क्यों हो रही है, इसके पीछे कौन लोग है और क्या आपका सर्रेक्षा मिल रहा है लोग।